आई योर बहनों, हमारी सरकार आपकी जरुरतों, आपकी आवशक्ताओं को देखते हुए फैसला लेती है। पूरी संवेदन सिल्टा के साथ आपकी दिक्कतों को दूर करने का प्रयास कर रही है। अब किसानों के लिए महत्वपूं स्वामिनाथन कमेटी की रिपोर्ट का ही उदारन लीजिए। कई वर्षों से देश में मांग हो रही थी कि स्वामिनाथन कमेटी का रिपोर्ट को लागू किया जाए। लेकिन जितने दिन केंद्र में कॉंग्रेस की सरकार रही वो हाथ पर हाथ धरी बैठी रही। इस एक्तिहासिक फैसले को लेने का काम भी बीजेपी की केंद्र सरकार में किया। हमारी सरकार ने धान सही बाइस फचलों का समर्थन मुल्य लागत का डेज गुनाता है किया। लेकिन यहां के किसान भाई बैठ वो कह रहें कि उनकों धान का फचलों का जितना समर्थन मुल्य भारत सरकार ने तै किया है। यहां की व्यवस्ता के अभाव के कारण किसानों के प्रतीश संवेदन सिल्टा के अभाव के कारण स्थानिय सरकार पूरी तरह उसमें पिछड गई है किसानों को लाब मिल नहीं रहा लियाजा उन्हें पडोसी राज्यों का रूख करना पड़ रहा इस सवाल का जबाम मिलना चाहिए जब किसान को फाइदा नहीं हो रहा तो यह फाइदा किसकी जेब में जा रहा है किसके घर में जा रहा साथियों किसानों के स्थिती सुधारने के लिए उन्हें फसल की उचीत कमत दिलाने के लिए देश में नई व्यवस्ताओं के निर्माण के कारे में आज भारतिय जंता पार्टी की सरकार जुटी हुई है सतर साल से जो व्यवस्ता चली आ रही थी उसने किसानों का कितना भला किया है इसके हम सभी गवा रहे इसलिए केंद्र की भाज़पा सरकार बीज हो खाद हो सिंचाई हो या मंडी हर स्तर पर समस्याओं को जड़ से ही सुधार ने में जुटी है लागत कम हो मुल्य ज्यादा मिले बिचोलिये बिच से खत्व हो इसके लिए निरंतर प्रयास चल रहे है किसानों और उपभोगताओं के बीच बिचोलिये न रहे इसके लिए किसान को मंडियों से इंटरेट के माध्यम से जोड़ा जा रहा है आउनलाइन बैंकिंग के जरिये जोड़ा जा रहा है इतना ही नहीं किसान की फसल बाजार तक आसानी से पहुँच जाए दूद फल सबजी का नुक्षान ना हो इसके लिए कोल स्टोरेज की चैन विक्षित की जा रही है किसान की आई बढ़ाने के लिए सिर्फ खेती के साथ साथ इससे जुड़े दूसरे व्यवसायों जैसे पसुपालन मुर्गी पालन मदुमख़्ी पालन और मचली पालन उस पर भी विशे ध्रान दिया जा रहा है